इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BHW versus PS W Australia women's T twenty Big Bash League का। ये मैच नंबर इकतीस है जो कि दोपहर में एक बज के चालीस मिनट पे स्टार्ट होगा। Brisbane हीट और पर्थ स्कॉचर के बीच में ये जो है मैच होने वाला है। डायरेक्टली जो है मैच के बारे में बात करते हैं क्योंकि काफ़ी कम टाइम जो है बचा हुआ है। Brisbane हीट और पर्थ स्कॉचर, यहाँ पर ये मैच नंबर थर्टी वन है वुमेन्स बिग बैश लीग का। Allan Border Field जो है Brisbane के वेन्यू पे एक बज के चालीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, यहाँ के पिच जो है बैलेंस है। लास्ट के अगर आप 20 मैचेस में देखोगे एवरेज स्कोर जो है 128 है, बहुत ज़्यादा रन बनते हुए यहाँ पर नहीं देखे गए हैं। यहाँ पर जो भी टीम जो है टॉस विन करेगी वो जो है बैट फर्स्ट करना जो है सेलेक्ट करेगी। वीडियो को लाइक भी कर दिया करो मेरे भाई, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करता है, हमें मोटिवेशन मिलता है, तो वीडियो को लाइक जरूर से किया करें। वेन्यू स्टैट्स की अगर हम बात करें, टोटल इस वेन्यू पे 22 जो है टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं। आठ बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, चौदह बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एक सौ चौंतीस रन एवरेज स्कोर है, एक सौ तिरासी हाईएस्ट स्कोर है और एक सौ दो रन यहाँ पे लोवेस्ट स्कोर है। बाईस मैचेस में क्या हुआ है, एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर अट्ठारह बार बना है। एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में जो है तीन बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में एक बार और यहाँ पर एक सौ नब्बे से ऊपर का स्कोर नहीं बना हुआ है। वेन्यू पर इस सीजन अभी तक जो है सिर्फ एक ही मैच खेला गया है। अगर आप देखोगे 27 अक्टूबर को मैच खेला गया था, Brisbane हीट और मेलबर्न स्टार के बीच में मैच खेला गया था। Brisbane हीट की टीम ने जो है तेरह रन से मैच विन किया था। टोटल जो है तेरह विकेट इस मैच में गिरी थी। उसके पहले वाले मैचेस भी अगर आप देखोगे तो बेलो स्कोर जो है मैच रहे हैं जो कि 2022 में यहाँ पर खेले गए हैं। विकेट्स लगभग वही बारह तेरह विकेट यहाँ पर गिरते हुए जो है देखी गई है और 140 से 150 के बीच में यहाँ पे स्कोर बनता हुआ देखा गया है। हालांकि दोनों ही टीम काफ़ी अच्छी है, Brisbane हीट और पर्थ स्कॉचर। मुझे इस मैच में जो है उम्मीद है कि 150 प्लस हमें देखने के लिए यहाँ पर जो है मिल सकता है। हेड टू हेड की अगर हम बात करें, टोटल जो है सत्रह टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं Brisbane हीट वोमेन्स और पर्थ स्कॉचर वोमेन्स के बीच में। Brisbane हीट की टीम ने जो है दस बार विन किया है, जबकि पर्थ स्कॉचर की टीम ने सात बार विन किया है। लास्ट ईयर इन दोनों ही टीम के बीच में दो मैचेस हुए थे, 2022 में 9 November 2022 और जो है 29 November 2022। Brisbane हीट की टीम ने 35 रन से विन किया था एक मैच, और एक मैच पर्थ स्कॉचर की टीम ने तीन रन से विन किया था। 2021 के बीच में इन दोनों ही टीम के बीच में जो है दो मैचेस हुए थे, जहां पर आप देख सकते हो कि जो है एक मैच Brisbane हीट की टीम ने विन किया है, एक मैच पर्थ स्कॉचर की टीम ने विन किया हुआ है। अगर हम बात करें रिसेंट फॉर्म की, रिसेंट फॉर्म में दोनों ही टीम अपना लास्ट वाला मैच हार के आ रही है। Brisbane हीट अपना लास्ट वाला मैच सिडनी थंडर से हार के आ रही है, जबकि पर्थ स्कॉचर अपना मैच जो है एडिलेड स्ट्राइकर से हार के आ रही है। पॉइंट्स टेबल में पोजीशन देख लो, Brisbane हीट की टीम ने अभी तक सात मैचेस खेले हैं, पांच मैच विन किया है, दो मैच लॉस किए हैं। पर्थ स्कॉचर की टीम ने अगर आप देखोगे सात मैचेस खेले हैं, चार मैच जो है विन किया है और तीन मैच जो है लॉस किया है। Brisbane हीट की टीम जो है अभी पॉइंट्स टेबल में थर्ड पोजीशन पे है और पर्थ स्कॉचर की टीम अभी जो है पॉइंट्स टेबल में फोर्थ पोजीशन पे है। दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म में अगर आप देखोगे लास्ट के पाँच में से जो है तीन तीन मैच ये टीम विन करके आ रही है और दो दो मैच लॉस करके आ रही है। Last five match Brisbane Heat और जो है पर्थ स्कॉचर दोनों के हमने यहाँ पर दे रखे हैं।
यहाँ पर बैट फर्स्ट किया, सेकंड किया, विन किया या लॉस किया, ये चीज़ें जो है हमने बताई हुई हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर जो है प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले Brisbane हीट टीम की हम प्लेइंग इलेवन देखते हैं। ग्रेस हैरिस के साथ में जी रेडमाइने आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे अमेलिया कैर है, उसके बाद मेगन दुप्रीज है, चार्ली नॉट है, जी वॉल है, जेस जोनासन है, बी हीट है, मकाया हिंकी है, निकोला हैंकॉक है और सी सिप्पल है। तो ये Brisbane हीट वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी साइड में हमने लिखे हुए हैं, तो आप इनके प्लेयर रोल भी पढ़ सकते हो। पर्थ स्कॉचर वुमेन्स की अगर हम बात करें, बेथ मूनी के साथ में सोफी डिवाइन आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे मैडी डार्क है, उसके बाद नेट स्किवर ब्रंट है, एमी जोन्स है, अलाना किंग है, सी पिपारो है, एमी एडगर है, कार्ला पीपा क्लेयरली है, उसके बाद एस कैम्पेबल है और यहाँ पे सी एनिस वर्थ है। पर्थ स्कॉचर वुमेन्स की ये प्लेइंग इलेवन हो गई। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है लेफ्ट हैंडेड में आपको बेथ मूनी मिलेंगी और यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंडेड में जॉर्जिया रेडमाइने मिलेंगी, जो कि दोनों विकेट कीपर जो है बैटर है। पर्थ स्कॉचर वुमेन्स की और Brisbane हीट वुमेन्स की जो है प्लेइंग इलेवन हो गई। अब बात करते हैं प्लेयर की परफॉर्मेंस की। ग्रेस हैरिस अगर आप देखोगे बॉलिंग करा रही हैं, लेकिन जो है विकेट लेस रही हैं मोस्टली मैचेस में। बाकी एक मैच एक विकेट यहाँ पर मिला, लास्ट के दो मैचेस में इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई है, तो ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। हेड टू हेड के चौदह मैचेस में चार सौ दस रन है, तीस का एवरेज है और चौदह मैचेस में आठ विकेट भी निकाले हुए हैं। वेन्यू पे तो बहुत ही मैच खेले हैं, चौंतीस मैचेस खेले हैं जिसमें चौदह विकेट है, एवरेज जो है पैंतीस का है, तो एवरेज वेन्यू पे ठीक ठाक है। रेडमाइनी की अगर हम बात करें, बहुत ही शानदार प्लेयर है, अपने दिन पे बहुत अच्छा करके आपको दे सकती है, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। हेड टू हेड में अड़तीस का एवरेज है, वेन्यू पर बत्तीस का एवरेज है। Amelia Kerr one of the best options रहती हैं सीवीसी के लिए। पहले मैच में खेली थी, उनसठ रन किया, लास्ट मैच में भी इकतालीस रन किया, लेकिन जो है विकेट लेस रही हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इनके भी हेड टू हेड के स्टैट्स, वेन्यू स्टैट्स हमने दे रखे हैं। मेगन दुप्रीज ने लास्ट मैच में भाई कमाल कर दिया 61 रन की इनिंग्स के लिए, लेकिन आपको बता दें कि मेगन दुप्रीज का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। जी बॉल अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती है, बाकी जिस मैच में बॉलिंग कराई है आप देख सकते हो कि विकेट्स जो है उतने नहीं मिले हुए हैं। जनरली ये जो है एक बैटर के रूप में आप जो है इनको चूज करना। चार्ली नोट की भी अगर बात करें तो कुछ मैचेस में जो है इनको विकेट मिले हैं, बाकी मैचेस में आप देख सकते हो कि ये भी जो है विकेटलेस रही हैं। जेस जोनासन की बात करें, जेस जोनासन जो है विकेट टेकिंग ऑप्शन है। अगर आप देखोगे दो दो विकेट लेके आ रही थी लास्ट मैच में, जो है भले ही विकेट ना मिला, पंद्रह रन किए, लेकिन विकेट टेकिंग ऑप्शन है और टीम को अगर जरूरत पड़ी तो रन भी करके दे सकती हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे बाईस रन यहाँ पर किए हैं, यहाँ पे सत्ताईस रन किए हैं, तो रन भी जो है करती हैं। हालांकि बैट ऑर्डर जो है नंबर सात पे है। बी हीट बहुत ही शानदार प्लेयर है, लेकिन जो है मौका उतना नहीं मिला है। अगर मौका मिले तो ये भी जो है बड़ी इनिंग्स खेल के आपको दे सकती है। फिलहाल रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है और मौका भी जो है इनको आप बोल सकते हो कि नहीं मिला है। Nicola Hancock back to back जो है दो मैचेस में दो दो विकेट लेके आ रही हैं। अपने दिन पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि ये जो है गुच्छों में विकेट निकाल सकती हैं। सी सिप्पल ने लास्ट मैच में जो है दो विकेट लिए थे, ये लास्ट मैच की जो है Brisbane हीट की पूरी बॉलिंग डिटेल्स है। चार्ली नॉट जो है पावर प्ले में गेंदबाजी कर रही हैं और निकोला हैंकॉक भी, निकोला हैंकॉक तो भाई डेथ में गेंदबाजी कर रही हैं काउंटी सिप्पल के साथ में। तो ये जो है इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहने वाली हैं। और अमेलिया कैर लास्ट मैच में जो है इन्होंने तीन ओवर डाले थे, काफ़ी पिटाई हो गई थी, मिडिल ओवर में जो है गेंदबाजी कराया, डेथ में भी जो है ये गेंदबाजी करा लेती हैं। अब हम बात करते हैं पर्थ स्कॉचर की। बेथ मुनी का अगर आप देखोगे ना, दो जो है 50 प्लस की इनिंग्स के लिए, उसके बाद एक में बत्तीस रन, बाकी जीरो रन, नौ रन, आठ रन, तो थोड़ा हिट और मिस कर रही हैं, लेकिन कंसिस्टेंट परफॉर्मर है, बहुत ही शानदार ऑप्शन है। हेड टू हेड में पच्चीस का एवरेज है, वेन्यू पर भी पच्चीस का एवरेज है। Sophie Devine one of the best options आपको मिलती है, वन मैन आर्मी है, तेईस रन प्लस एक विकेट, नौ रन प्लस दो विकेट, छब्बीस रन प्लस दो विकेट, अट्ठाईस रन प्लस एक विकेट। तो ये परफॉर्म करती हैं हमेशा से ही। इकतीस का एवरेज है हेड टू हेड में, वेन्यू पे सोलह मैचेस में दो सौ उन्नीस रन है, बयालीस का एवरेज है, वेन्यू पे सोलह मैच में जो है पंद्रह विकेट निकाल चुकी हैं। तो ध्यान रखिएगा, बहुत बढ़िया ऑप्शन है, इनको जो है तीन चार टीम में ग्रैंड लीग में सीबीसी कर लेना। मैडी डार्क अच्छा करना ही है, इकतीस रन लास्ट मैच में किया, पैंतालीस रन पैंतालीस रन, अच्छी जो है प्लेयर है, बढ़िया शानदार ऑप्शन है। लास्ट मैच में खेली थी जो है इंग्लैंड की टॉप ऑलराउंडर नेट स्केवर ब्रंट, हालांकि लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई, इस मैच में भी जो है शायद से बॉलिंग कराएं, लेकिन जो है मैक्सिमम बॉलिंग कराएंगी तो दो ओवर उससे ज़्यादा शायद से कराएं न कराएं। लास्ट मैच में 53 इन्होंने किया, बहुत बढ़िया ऑप्शन ये भी है, सीबीसी इनको भी कर सकते हो। Amy Jones wicket keeper batter है जो है इंग्लैंड की, बढ़िया ये भी ऑप्शन रहने वाली हैं, अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती हैं। बाकी अलाना किंग की अगर हम बात करें, कुछ मैचेस में विकेट लेके जा रही थी, लास्ट मैच में जो है विकेट लेस रही। सीपी पारो मोस्टली ग्रैंड की टीम में ट्राई करना। एमी एडगर का अगर आप देखोगे कुछ मैचेस में इन्होंने विकेट निकाले हुए हैं, जैसे कि जो है तीन विकेट दो विकेट, लेकिन बाकी में यहाँ पर चार विकेट निकाला है, यहाँ पर एक विकेट। दो मैचेस में जो है विकेट लेस रही हैं, तो बॉलिंग अच्छी करा रही हैं, ध्यान रखिएगा अच्छी बॉलिंग करा रही हैं। और यहाँ पर दूसरी कोई खास ऑप्शन नहीं है, ग्रैंड की टीम में इनको चाहो तो ट्राई कर सकते हो। ये पर्थ स्कॉचर वुमेन्स की लास्ट मैच की जो है बॉलिंग डिटेल्स है। अलाना किंग जो है पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगी और डेथ में आपको गेंदबाजी पीपा क्लेरली और सोफी डिवाइन मिलेंगी। सोफी डिवाइन से जो है डेथ में भी गेंदबाजी कराई गई है, हालांकि लास्ट मैच में अगर आप देखोगे तो इनसे जो है जो है मिडिल ऑर्डर ऑर्डर में जो है गेंदबाजी कराई गई थी। एनिसवर्थ ने जो है डेथ में गेंदबाजी कराई थी, लेकिन आपको बता दें कि जो है सोफी डिवाइन डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिलती हैं। टॉप पिक्स की बात करें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी, Amelia Kerr, Sophie Devine, Nat Sciver Brunt, ये तीनों के तीनों आपकी हर एक टीम में होनी चाहिए, चाहे ग्रैंड लीग में जाओ या फिर स्मॉल लीग में जाओ। उसके बाद जेस जोनासन हो गई, हैरी ग्रेस हैरिस हो गई, बेथ मुनी हो गई, मेगन डुप्रीज को आप चाहो तो भाई रख सकते हो ग्रैंड लीग की टीम्स में, अच्छी ऑप्शन ये रहती है, मैं इसको हमेशा से प्रेफर करता हूँ, लेकिन दो हज़ार बाईस तेईस इनका उतना अच्छा नहीं गया है। चार्ली नॉट को जो है अपनी टीम में आप जरूर से रखना, बढ़िया ऑप्शन रहने वाली है, बैट बॉल दोनों करके आपको दे सकती है।
स्मॉल लीग में अगर आप सीवीसी जा रहे हो ना तो Amelia Kerr, Sophie Devine, Nat Sciver Brunt और जेस जोनासन, ये one of the best options मिलती हैं, जिसमें से न्यूजीलैंड की प्लेयर अमेलिया केर और सोफी डिवाइन यूनिवर्सल सीवीसी, यानी कि मोस्टली लोगों की सीवीसी अमेलिया केर और सोफी डिवाइन ही जो है रहने वाली हैं। बाकी यहाँ पर कुछ लोग जो है नेट स्किवर ब्रंट को भी लेके आने वाले हैं, लास्ट मैच में इन्होंने 53 किया था। जेस जोनासन को भी कुछ लोग जो है कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो यार ग्रेस हैरिस को ट्राई करना, बॉलिंग कराई है आपको हमने बताया, बॉलिंग से अगर विकेट लेके गई तो भाई बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकती है। बेथ मुनी सामने जो है अच्छे बॉलर्स रहेंगे, लेकिन ये जो है बहुत ही शानदार जो है बैटर है और लंबी लंबी इनिंग्स खेलने के लिए, बड़ी बड़ी इनिंग्स खेलने के लिए जानी जाती है। मेगन डुप्रीज को एज अ ग्रैंड की टीम में एक टीम में जरूर से वाइस कैप्टन कर लेना, अपने दिन पे ये एक कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है लेकिन अपने दिन पे बहुत अच्छा करके आपको दे सकती है। चार्ली नॉट को ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करती है, अच्छी ऑप्शन है, ग्रैंड की टीम में ट्राई करना बनता है। Brisbane हीट वोमेन्स की पूरी full score detail, Perth Scorcher women's की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की यहाँ पर स्कोर डिटेल हमने शेयर करी है, तो आप यहाँ पर स्कोर डिटेल भी इनकी देख सकते हैं। अब गाइस बात करें तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी ना वो है भाई टेलीग्राम का चैनल। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है Telegram Channel की लिंक डाल रखी है, जरूर से आप जो है टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको टॉस की information, playing eleven, dream eleven team सभी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। Telegram Channel की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगी, आप जरूर से जो है टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करें। ड्रीम इलेवन पे चलते हैं, जहाँ पे अपनी टीम रेडी कर लेते हैं। और अगर मैं बात करूँ इन्वेस्टमेंट की, बहुत ज़्यादा हाई इन्वेस्ट मत कर देना मेरे भाई, और नॉर्मल ही जो है इन्वेस्ट करना। न्यूजीलैंड और श्रीलंका का भी मैच है, उस मैच में भी जो है इन्वेस्ट करना है। Beth Mooney, Redmayne, Amy Jones, B Heat, आपको चार ऑप्शन मिलती हैं, चारों खेलती हुई मिलेंगी। यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन तो भाई बेथ मूनी है, लेकिन रेडमाइने भी जो है ओपन कर रही हैं अपनी टीम में, आप जरूर से रख सकते हो, अच्छी प्लेयर है, लंबी लंबी इनिंग्स के लिए जानी जाती है। मैंने ग्रेस हैरिस को लिया है, साथ ही साथ मैडी डार्क को अपनी टीम में लिया है। मेगन डुप्रीज को यहाँ पे लेने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि बहुत सारी ऑलराउंडर में ऑप्शंस है। जेस जोनासन के साथ में जाऊंगा, स्केवर ब्रंट के साथ में जाऊंगा, Sophie Devine, Amelia Kerr, Charlie Knott और एमी एडगर। अब देखो यहाँ पर जो है जी वॉल भी आपको ऑप्शन मिलती है, कुछ मैचेस में इन्होंने जो है फर्स्ट डाउन पे बैट किया था और अच्छी परफॉर्मेंस भी दी थी कुछ मैचेस में। अगर आप देखोगे ना तो भाई जो है 67 पॉइंट दिए, 104 पॉइंट दिए, ड्रीम टीम का जो है पार्ट रही हैं, लेकिन मोस्टली मैचेस में फ्लॉप भी रही हैं, ये भी चीज़ ध्यान में रखेगा। अलाना किंग हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगी, मैंने सी सिपल को भी अपनी टीम में लिया है, आप चाहो तो निकोला हैंकॉक को लेके जा सकते हो। लास्ट मैच में जो है इन्होंने डेथ में गेंदबाजी कराई थी। सी एन इस वर्थ एक बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकती है, स्मॉल लीग की टीम में इनको आप ट्राई कर सकते हो। सीवीसी की बात करें तो देखो यार सबसे बढ़िया जो ऑप्शन मुझे लगती है ना वो अमेलिया केर की है, तो मैंने इनको ही कैप्टनसी दी है, सोफी डिवाइन को वाइस कैप्टनसी दी है। आप चाहो तो सीवीसी जो है रिवर्स भी कर सकते हो या फिर जो है नेट स्केवर के साथ में यहाँ पर जा सकते हो।
टीम प्रीव्यू देख लो, बेथ मुनी है, ग्रेस हैरिस है, मैडी डार्क है, जेस जोनासन है, नेट स्केवर है, सोफी डिवाइन है, अमीलिया कैर है, चार्ली not है, एमी एडगर है, अलाना किंग है और सी सिप्पल है। यही लगभग टीम रहने वाली है। टीम में कोई चेंज होगा मैं आपको Telegram Channel पे बता दूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहो, सपोर्ट करते रहो। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।